नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? चैप्टर नंबर टू चल रहा है Satish Chandra की मिडवल हिस्ट्री की किताब का। Northern India age of three empires का हमने इंट्रोडक्शन देख लिया, कैसे तीन एम्पायर्स आपस में एक दूसरे के साथ लड़ रहे थे। पालास के बारे में हमने डिटेल में बातचीत करी। यहाँ पे प्रतिहारास के बारे में और राष्ट्रकूटास के बारे में बात करेंगे। प्रतिहारा के रेन की बात की जाए तो लगभग 730 एडी से 1036 एडी माना जाता है। राष्ट्रकूटास की बात की जाए तो 753 एडी से 973 एडी के लगभग ये माना जाता है। अगर आप बात करो प्रतिहारास की, तो प्रतिहारास के बारे में ये कहा जाता है कि इन्होंने कन्नौज के ऊपर बहुत लंबे समय तक राज किया गया और इसको कुछ लोग गुर्जर प्रतिहारास के नाम पे भी जानते हैं। ठीक है भाई, कहीं ना कहीं इनको बोला जाता है गुर्जर प्रतिहारास, चूंकि इनका जो ओरिजिन बताया गया है वो गुर्जर कम्युनिटी से बताया गया है। ये जो गुर्जर्स हैं ये पैस्टोरलिस्ट थे और काफी फाइटर्स थे, इनमें से एक जाट कम्युनिटी भी होती थी। तो ये कह सकते हो कि उस समय की सोसाइटी में काफी आप कह सकते हो फाइटर्स टाइप के लोग थे, पैस्टोरलिस्ट थे, किसान वगैरह थे, अपने पास्चर्स को लेके घूमते रहते थे और इनकी फाइटिंग कैपेबिलिटीज भी अच्छी खासी थी। तो उसके दम पे इन्होंने कन्नौज के ऊपर बहुत लंबे समय तक राज किया गया और इस कम्युनिटी को बोला गया गुर्जर प्रतिहारास। अगर आप बात करो तो गुर्जर प्रतिहारास ने अपनी प्रिंसिपैलिटीज को कुल मिला के कहिए तो अपनी कैपिटल्स को सेंट्रल और ईस्टर्न राजस्थान में इन्होंने सेटल किया। इनकी काफी लड़ाई हुई है राष्ट्रकूटास के साथ। राष्ट्रकूटास के साथ ये लोग लड़े मालवा और गुजरात के कब्जे के लिए। मैंने पिछले वीडियो में बहुत डिटेल में मैप्स के थ्रू बताया था कि कैसे गुर्जर प्रतिहारास राष्ट्रकूटास से लड़ रहे थे मालवा और राजस्थान के कंट्रोल के लिए, कैसे गुर्जर प्रतिहारास कुछ हद तक ईस्टर्न उत्तर प्रदेश के कंट्रोल के लिए किससे लड़ रहे थे, तो आपके पालास से लड़ रहे थे। तो ये जो तीनों डायनेस्टीज थी वो कहीं ना कहीं आपस में एक दूसरे के साथ इनके इलाके इंटरसेक्ट कर रहे थे। कभी किसी इलाके पे एक डायनेस्टी का राज होता था, कभी दूसरी डायनेस्टी का राज होता था। तो ये एक ऐसे नॉर्दर्न ट्रायंगल पे थे जिसके सेंटर में कन्नौज था और कन्नौज पे सब लोग कंट्रोल करना चाहते थे। क्योंकि कन्नौज पे कंट्रोल करने का मतलब है गंगा वैली पे कंट्रोल। हालांकि प्रैक्टिकली देखा जाए तो पूरी गंगा वैली पे किसी एक समय पे किसी भी पर्टिकुलर डायनेस्टी का रूल नहीं हुआ। ना गुर्जर प्रतिहारास पूरी तरीके से गंगा वैली जीत पाए, ना ही पाला जीत पाए और ना ही राष्ट्रकूटा जीत पाए। राष्ट्रकूटा तो खैर साउथ इंडिया तक फैले हुए थे तो उनका तो डोमेन थोड़ा अलग ही था। फिर प्रतिहारास की पहली कैपिटल कहाँ थी, तो भिनमल नाम की एक जगह है और कहीं ना कहीं इनका एक रूलर था जिसका नाम था नागभट्ट। तो प्रतिहारास की पहली कैपिटल एट भिनमल, और ये प्रतिहारास इंपॉर्टेंट हो गए एक रूलर जिसका नाम था नागभट्ट। उसके अंदर इसने काफी हद तक अरब rulers ऑफ सिंध को अपोज किया। क्योंकि अगर आप इंडिया का नक्शा देखोगे तो इंडिया के नक्शे में ये गुजरात के ऊपर ही जो यहाँ पे पाकिस्तान के साथ बॉर्डर है, इधर सिंध का इलाका और ये गुर्जर प्रतिहारा का डोमेन था। तो ये सिंध के जो rulers थे, अरब rulers थे, वो अक्सर कर गुर्जर प्रतिहारास के डोमेन में घुसने की कोशिश करते थे। तो कहीं ना कहीं नागभट्ट ने उनकी इस कोशिश को नाकाम कर दिया, उनको अंदर नहीं घुसने दिया। तो ये अरब rulers ना राजस्थान में एंट्री मार पाए, ना गुजरात में एंट्री मार पाए और ना ही पंजाब में ये लोग एंट्री मार पाए।
ओके, हालांकि गुजरात में ये अरब्स एक बार और हारे थे। एक चालुक्यन रूलर था गुजरात का जिसने 1738 में बहुत बुरी तरीके से अरब्स को हराया था। ये अरब्स कभी उस रास्ते से लौटे ही नहीं। हुआ ये कि ये जो अरब Rulers गुजरात के साइड पे इंडिया में एंट्री मारना चाह रहे थे, उनको कंबाइंड आर्मी ने हराया। जो विक्रमादित्य टू थे चालुक्य डायनेस्टी के, उन्होंने अलायंस बना लिया नागभट्ट वन और प्रतिहार डायनेस्टी के साथ और इन अरब इन्वेडर्स को खड़े देड़ दिया। ये जो इंदस नदी है ना, जो आज की डेट में प्रेजेंट डे पाकिस्तान में बहती है, इस इंदस नदी के ईस्ट साइड से वेस्टर्न साइड पे भाग गए अरब्स और फिर कभी ये इधर नहीं आए। पूरा का पूरा इलाका इन हिंदू Rulers के कंट्रोल के अंदर में आ गया। मतलब कि आप कह लीजिए चालुक्यन Rulers के अंदर और कहीं ना कहीं ये Gurjara-Pratihara dynasty के अंदर ये पूरा का पूरा इलाका आ गया। आगे बात करो, प्रतिहारा ने साउथ में अपनी औकात को बढ़ाने की कोशिश की, ईस्ट में भी अपनी औकात को बढ़ाने की कोशिश की। अपर गंगा वैली में जो इनका कंट्रोल था वो इलाका ही ऑब्वियस सी बात है एक्सटेंड करने की कोशिश कर रहे थे। उस समय की एरा में जो भी Rulers थे उनका एक ही टारगेट रहता था कि जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा इलाका अपने अंदर लेके आओ, और उसके चलते ये राष्ट्रकूटा Rulers के साथ टक्कर में आए। और ये राष्ट्रकूटा Rulers भी कोई छोटे मोटे लोग नहीं थे। तो दो ध्रुवा नाम का रूलर था राष्ट्रकूटा का, जो गोपाल थ्री नाम का रूलर था राष्ट्रकूटा का, उनसे साथ भी इनकी लड़ाई हुई। आप देखोगे 1790 एडी में और 806 से लेकर 807 एडी में राष्ट्रकूटाज ने गुर्जर प्रतिहारास को हरा दिया। लेकिन राष्ट्रकूटा की एक प्रॉब्लम थी। अगर ये इंडिया का मैप है तो राष्ट्रकूटा का मैप ऐसे फैला हुआ था, तो एक बहुत बड़ा डेक्कन का इलाका और कुछ हद तक साउथ इंडिया का इलाका राष्ट्रकूटास के अंदर आता था। तो राष्ट्रकूटास प्रतिहारास को हरा के वापस अपने डेक्कन डोमेन्स और साउथ इंडियन डोमेन्स में दौड़ जाते थे। तो होता यह था कि जो राष्ट्रकूटा थे ये गुर्जर प्रतिहारा से लड़ते थे, गुर्जर प्रतिहारा यहाँ पे हार जाते थे। राष्ट्रकूटा यहाँ पे कोई इलेबोरेट एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर स्टैब्लिश किए बिना साउथ में चले आते थे। उसके चलते जो इलाका था ना ये खाली हो जाता था पालास के लिए। तो चूंकि गुर्जर प्रतिहारास और राष्ट्रकूटास ने इस इलाके में लड़ाई की, राष्ट्रकूटास जीत गए, वापस अपने डोमेन में लौट गए, यहाँ पे प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर सेटअप नहीं किए, गुर्जर प्रतिहारा हार के कमजोर हो गए थे, तो इधर से पालास ने अटैक करके कई बार इस इलाके को कब्जाया। समझ गया बात को? कुल मिला के राष्ट्रकूटास मालवा और गुजरात के ऊपर डोमिनेशन चाहते थे। कई लंबे समय तक इनका राज भी रहा, लेकिन ये राज बदलता रहा। अगर आप प्रतिहार अंपायर की बात करो तो प्रतिहार अंपायर का जो रेयरर फॉर्म फाउंडर था गुर्जर प्रतिहार अंपायर का, इसका नाम था भोज। ठीक है ना, ये भोज फाउंडर बना। अभी भोज की अर्ली लाइफ के बारे में कुछ जानकारी है नहीं, और भोज Gurjara-Pratihara dynasty के गद्दी पर क्या बैठा इसके बारे में भी कोई जानकारी नहीं है। बट कहीं ना कहीं भोज ने इस अंपायर को रीबिल्ड किया। 836 एडी आते आते, 836 एडी आते आते भोज ने फिर से कन्नौज के ऊपर कब्जा कर लिया। कन्नौज एक इंपॉर्टेंट सेंटर था। कन्नौज का कब्जा मतलब Rulers को रखता था कि पूरी की पूरी गंगा वैली इनके हाथ में आ गई, और लगभग 100 सालों के लिए प्रतिहारा डायनेस्टी की कैपिटल रहा है कन्नौज।
आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने इस वीडियो को शेयर नहीं किया है, इस चैनल को शेयर और नहीं सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिल्कुल कर दीजिए। अपने साथ के जो दोस्त हैं जो कि इस प्रकार की वीडियोस में इंटरेस्टेड हैं, आप उन लोगों को इन वीडियोस को रेफर कर सकते हैं, इससे मुझे काफ़ी मदद मिलेगी। कुछ व्यूज़ मिल जाएंगे एक्स्ट्रा, कुछ सब्सक्राइबर्स मिल जाएंगे। ऑब्वियस सी बात है, आपका काम है रेफर करना, जिसको वीडियो पसंद आएगी वही उन वीडियोस को देखेगा, ठीक है। तो आप ज़रूर रेफर करते रहो अपने सोशल मीडिया प्रोफाइल्स के थ्रू, और खासकर word of the mouth marketing यहाँ बहुत मैटर करती है। जितने ज़्यादा लोगों को आप बताओगे इस कंटेंट के बारे में, उतना ही मुझे अच्छा लगेगा। उसके साथ साथ इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, जब भी मौका मिलेगा अलग अलग तरीके से, चाहे फोटोज़ के माध्यम से, चाहे मैसेजेस के माध्यम से, चाहे लाइव चैट हो गई या फिर आपके मैसेजेस के रिप्लाई हो गए, उसके थ्रू आपसे इंस्टाग्राम पे जोड़ने की कोशिश करूंगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। मैं अपने लेक्चर्स की नोटिफिकेशंस की अपडेट टेलीग्राम ग्रुप में दे देता हूँ। जो भी करंट अफेयर्स के लेक्चर्स बनाता हूँ उनकी पीडीएफ भी टेलीग्राम ग्रुप में अपडेट करता हूँ। हर वीडियो की नोटिफिकेशन यूट्यूब के थ्रू नहीं आती है, इसीलिए टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेंगे तो मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, ठीक है। फिर भोज पे वापस आ जाते हैं। हम लोग भोज की बात कर रहे हैं। देखिए, भोज ने गुर्जर प्रतिहार में साउथ में तो अपने डोमेन को एक्सटेंड करने की कोशिश की, बट प्रतिहाराज ने रोक दिया। ये ईस्ट की तरफ भी गए, ठीक है ना। ईस्ट में डोमेन में घुसे, लेकिन आपको पता है कि ईस्ट में पाला का राज है, इस इलाके में गुर्जर प्रतिहार का राज है और इधर राष्ट्रकूटा का राज है। तो ये जो आप कह सकते हो कि ये यहाँ पे गुर्जर प्रतिहार हैं इस इलाके में, ये जब पाला के डोमेन में घुसेंगे तो ऑब्वियस सी बात है पाला से इनकी लड़ाई होगी। तो ये जो रूलर था देवपाल, देवपाल ने कहीं ना कहीं भोज के ईस्टर्न आप कह सकते हो एडवेंचर को रोक दिया। फिर थोड़ा बहुत ये भोज सेंट्रल इंडिया की तरफ गया, डेक्कन की तरफ गया, गुजरात की तरफ गया। राष्ट्रकूटा से इसकी लड़ाई हुई। एक बैटल हुआ था बैंक ऑफ नर्मदा पे, यहाँ पे कंसीडरेबल पार्ट्स ऑफ मालवा और गुजरात का कंट्रोल भोज के पास आ गया था। लेकिन मालवा और गुजरात के पार्ट्स के आगे भोज नहीं बढ़ पाया, चूंकि डेक्कन में बहुत स्ट्रांग तरीके से राष्ट्रकूटा डायनेस्टी सेटल होके बैठी थी। समझ गए आप बात को? तो अगर एक इंस्क्रिप्शन के हिसाब से बात माने तो जो भोज की टेरिटरी थी ना, his territories extended to the western side of the river Sutlej. Sutlej के वेस्टर्न साइड तक भी इसकी टेरिटरीज जाती थी। और अरब ट्रेवलर्स जो कि इस समय पे इन इलाकों में आए, उन्होंने बताया कि जो प्रतिहारा Rulers थे इनके पास बेस्ट कैवलरी थी। अब बोलोगे कैवलरी क्या होती है? कैवलरी का मतलब होता है वो सैनिक जो कि घोड़े पे सवार होते हैं, ठीक है। तो बेस्ट कैवलरी मानी जाती थी भोज की, मतलब इसके पास काफी सैनिक थे जो घोड़े पे सवार रहते थे। इसलिए आप देखोगे कि जो गुर्जर प्रतिहारास थे इनको घोड़ों की जरूरत पड़ती थी, तो सेंट्रल एशिया से, अरेबिया से ये लोग घोड़े इंपोर्ट करते थे। आपको पता है कि चूंकि गुर्जर प्रतिहारा ने अरब के एडवेंचर को रोका था गुजरात में, राजस्थान में, तो इसकी कहीं ना कहीं अरब से बनती नहीं थी, बट फिर भी हॉर्सेस का जो ट्रेड था ना वो कहीं ना कहीं चलता था। इसको हॉर्स की जरूरत भी पड़ती थी, तो ये अरेबिया से और सेंट्रल एशिया से अच्छे खासे हॉर्सेस को इंपोर्ट करता था।
फिर आप देखोगे कि भोज ने कुछ समय के लिए ईस्टर्न डोमेन में भी अपने एम्पायर को बढ़ाया है। हुआ ये कि जो पाला अंपायर था वो वीक पड़ रहा था और पाला अंपायर के वीक करने की वजह से कुछ हद तक भोज अपने डोमिनियन को ईस्ट में भी फैला पाया। भोज के अगर नाम की बात की जाए तो लेजेंड्स में भोज का नाम फेमस है। अगर आप बहुत बात करो तो adventures of Bhoj in the early part of his life, his gradual reconquest of his lost empire and final recovery of Kannauj struck the imagination of his contemporaries. Bhoj जितने समय तक राज में रहा उसने काफी कुछ किया। पहली बात तो शुरुआती दौर में उसने कहीं ना कहीं ये जो गुर्जर प्रतिहारास की प्रेस्टीज थी उसको रिवाइव किया। कहीं ना कहीं बहुत सारे इलाके जो कि पहले गुर्जर प्रतिहारास हार गए थे उनको वापस जीता और कन्नौज के ऊपर कब्जा कर लिया, और कन्नौज के ऊपर बहुत लंबे समय तक कब्जा रहा था। तो बहुत ही छोटे टाइम पीरियड में और कहीं ना कहीं अपने एंड में इसने ईस्टर्न डोमेन में भी थोड़ी बहुत एंट्री मारी, जो कि पाला रूलर्स कमजोर हो रहे थे। तो इतना कुछ कर लिया था यहाँ पे भोज ने कि भोज आप कह सकते हो उसके जो कंटेम्प्रेरी राजा थे अगल बगल की डायनेस्टी के, वो उससे बहुत चढ़ते थे और बहुत सारे जो स्कॉलिस्टिक राइटिंग्स थी उसमें भी भोज को मेंशन किया जाने लगा। भोज किसका भक्त था? तो डिवाउट हिंदू था और ये विष्णु भगवान को बहुत मानता था। इसने टाइटल अडॉप्ट किया जिसका नाम था आदिवराह, ठीक है ना। आदिवराह नाम का टाइटल इसके कॉइन्स में आपको देखने को मिलता है। इसको कभी-कभी मिहिर भोज भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि भोज नाम के एक और रूलर थे जिसका नाम था भोज परमरा ऑफ उज्जैन, और ये जो भोज परमरा ऑफ उज्जैन है ये थोड़ा बाद में राज करेंगे, बट भोज परमरा ऑफ उज्जैन और ये जो भोज रूलर है आपका Gurjara-Pratihara Dynasty का, इसमें कभी-कभी लोगों को कंफ्यूजन हो जाता है, इसीलिए Gurjara-Pratihara Dynasty के भोज को मिहिर भोज भी कहा जाता है। ठीक है, आगे बात करो तो ये भोज जी की मृत्यु 885 में हो गई। इसके बाद इनकी गद्दी पे बैठेगा इनका बेटा जिसका नाम है महेंद्रपाल वन। महेंद्रपाल वन की बात की जाए तो ये 885 एडी से लेके 908, 909 एडी तक राज करेगा और भोज के एम्पायर को मेंटेन करेगा और भोज के एम्पायर को एक्सटेंड करेगा मगध इन बिहार और नॉर्थ बंगाल के ऊपर। क्यों? क्योंकि पाला एम्पायर इस समय पे कहीं ना कहीं कमजोर पड़ रहा था। अगर आप शुरुआती स्लाइड पे आओ तो पाला एम्पायर में जो शुरुआत के दो तीन रूलर्स थे, धर्मपाल, देवपाल, ये स्ट्रांग थे, लेकिन बाद में जो लेटर पाला रूलर्स थे वो साउथ बिहार तक ही लिमिटेड रह गए थे, साउथ आप कह सकते हो मगध तक ही लिमिटेड रह गए थे और साउथ बंगाल तक कुछ हद तक लिमिटेड थे। तो ये जो भोज रूलर्स थे, भोज का जो सक्सेसर था महेंद्रपाल जो कि गुर्जर प्रतिहार रूलर था, वो कहीं ना कहीं बहुत हद तक पाला डोमिनियंस के अंदर घुस आया था। उसने मगध के ऊपर अपना कब्जा जमाया, नॉर्थ बंगाल के ऊपर अपना कब्जा जमाया और इसके जो कॉइन्स इंस्क्रिप्शंस हैं, खासकर इंस्क्रिप्शंस मतलब रॉक्स के ऊपर, दीवारों के ऊपर जो चिन्हवा के गया है, ये काठियावाड़ में, ईस्ट पंजाब और अवध में भी पाए गए हैं।
एट द सेम टाइम अगर आप प्रतिहारास की बात करो तो प्रतिहारास ने नॉर्थ इंडिया के ऊपर लगभग 100 साल के लिए राज किया है, from early ninth to the middle of the tenth century. आप देखोगे महेंद्र पाल की लड़ाई कश्मीर के राजा से भी हुई है, बट कश्मीर के राजा से कहीं ना कहीं वो डिसएडवांटेज में था, हार गया और थोड़ी बहुत अपनी जमीन जो कि भोज के समय पे जीती थी गुर्जर प्रतिहारों ने, वो देनी पड़ गई कश्मीर के राजा को। तो कहीं पे जीते कहीं पे हारे, ये हल्का फुल्का स्ट्रेटेजिक एडजस्टमेंट तो उस समय पे चलता ही रहता था, क्योंकि उस समय पे आज की डेट जितनी एडवांस्ड आप कह सकते हो मिलिट्री तो थी नहीं। अभी राजा सेंटर में कन्नौज में बैठा है, वो बोलेगा कि मेरे बॉर्डर इलाके में ये चीज़ इंप्लीमेंट करो, तो राजा पहले एक रॉयल फरमान इशू करेगा, उस रॉयल फरमान को घुड़सवार लेके उसके बाउंड्री तक पहुंचेंगे, तब तक सात आठ दिन बीत जाएंगे, सात आठ दिन में तो तख्ते पलट हो जाते हैं। तो इसीलिए जो सेंट्रलाइज Rulers थे इनको अपने बॉर्डर इलाकों पे कंट्रोल पा पाना थोड़ा मुश्किल होता था। और उस समय का समाज हद कुछ हद तक फ्यूडेटरी भी हो सकता है, हालांकि इस बात पे उतनी क्लैरिटी नहीं। फ्यूडेटरी मतलब कि आप सारे के सारे सैनिक आपके द्वारा रिक्रूटेड नहीं है, कुछ आपके फ्यूडल लॉर्ड्स हैं जिनको आपने जमीन दे रखी है और उस जमीन के बदले उसके सैनिक किराए पे ले रखे हैं। तो हमने देखा कि प्रतिहाराज ने नॉर्थ इंडिया के ऊपर लगभग 100 साल के लिए कब्जा किया, ठीक है ना, from early nine to middle of the tenth century. एक अल मसूदी नाम के करके एक आप कह सकते हो बगदाद का नेटिव था जो कि इंडिया घूमने आया था, तो ये गुजरात आया 915 से लेकर 916 एडी। हमको कैसे पता चलता है कि इन अंपायर्स के समय पे क्या था क्या नहीं था? बहुत सारे इस प्रकार के Rulers, बहुत सारे इस प्रकार के जो अरब ट्रेवलर्स थे, ये दुनिया भर में घूमा करते थे। आज की डेट में जो ट्रेवल है वो कितना ऑर्गेनाइज्ड हो सकता है, उस समय का ट्रेवल सोचिए कितना ज़्यादा रिस्की रहा होता होगा। तब भी ये जो अरब मर्चेंट्स थे और अरब ट्रेडर्स थे ये कहीं ना कहीं निकल ही जाते थे। तो ये बगदाद में रहने वाला अल मसूदी नाम का जो नेटिव था ये गुजरात आया 915 से लेकर 916 एडी में, और उसने बताया कि उस समय पर प्रतिहारा Rulers की बहुत तगड़ी पावर और प्रेस्टीज हुआ करती थी। प्रतिहारा Rulers का जो डोमेन था वो बहुत बड़ा था। ये गुर्जर प्रतिहारा किंग को इस अल मसूदी ने अल जुज्र कहा है। अल जुज्र उसका कुछ कह सकते हो आप प्रोनाउंसिएशन हो, या किंग बोरा कहा है, मतलब आदि वरहा टाइटल दिया था गुर्जर प्रतिहार किंग्स ने अपने आप को। और कहीं ना कहीं उस ये जो आदि वरहा करके टाइटल था ये भोज ने रखा था। तो भोज के इस आदि वरहा टाइटल को किंग बोरा बोला किसने? अल मसूदी ने। हालांकि ये इंपॉर्टेंट चीज नहीं है उतनी। और जब तक ये आपका आया था ना अल मसूदी, तब तक आप देखोगे कि भोज की मृत्यु हो चुकी थी। मैंने आपको बताया कि 885 एडी में ही भोज की मृत्यु हो गई थी और 908 से लेकर 909 एडी तक महेंद्र पाल ने राज किया है और कहीं ना कहीं अल मसूदी आया है 915 से लेकर 916 एडी। तो महेंद्र पाल का नेक्स्ट रूलर यहाँ पे राज पे रहा होगा जब ये आया होगा। फिर अल मसूदी का ये बोलना है कि जो जुज्र का अंपायर है, जुज्र मतलब जे यू जेड आर इसने बोला है, ये जो जे यू जेड आर है this is basically the dominion of Gurjara Pratiharas. तो जो गुर्जर प्रतिहारास का डोमिनियन है इसमें 1,80,000 गांव, सिटीज और रूरल एरियाज हैं। इसकी लेंथ 2000 किलोमीटर है, इसकी ब्रेड्थ 2000 किलोमीटर है, इसके 4 डिवीजन है, हर डिवीजन में 7 लाख से लेकर 9 लाख सैनिक है।
कुछ सैनिक नॉर्थ में है, कुछ साउथ में, कुछ ईस्ट में, कुछ वेस्ट में। नॉर्थ में जो सैनिक हैं वो मुल्तान के राजा से और दूसरे मुस्लिम अरब्स जो कि नॉर्थ के साइड से अटैक करते थे उनसे लड़ने के लिए थे। साउथ के जो सैनिक थे इनके गुर्जर प्रतिहारास के, वो राष्ट्रकूटा से लड़ने के लिए थे। ईस्ट के जो सैनिक थे वो पाला से लड़ने के लिए थे। तो अगर ये गुर्जर प्रतिहारास का डोमेन है तो इनकी चार ब्रांचेस हैं। जो नॉर्थ में पोस्टेड थी वो नॉर्थ और नॉर्थ वेस्ट से आने वाले जो अरब ट्रेडर्स थे उनसे लड़ रही थी। एक वेस्ट में भी उन्होंने पोस्ट कर रखी थी। ईस्टर्न जो इनकी सेना की टुकड़ी थी वो पाला से लड़ रही थी और साउदर्न जो इनकी सेना की टुकड़ी थी वो राष्ट्रकूटा से लड़ रही थी। तो मतलब कुल मिला के बड़ा तगड़ा अकाउंट दिया। आप सोचिए हर डिवीजन में सात लाख से नौ लाख लोग, मतलब क्या छत्तीस लाख सैनिक थे उस समय पे गुर्जर प्रतिहारास के पास? ये कहना थोड़ा मुश्किल है। हालांकि छत्तीस लाख के अमाउंट से आप ये जरूर बोल सकते हो कि हाँ भाई सैनिक बहुत ज्यादा थे। लेकिन अगर बात की जाए तो इनके पास हाथी काफी कम बताए गए हैं। लगभग दो हज़ार हाथी ही ट्रेन किए थे गुर्जर प्रतिहाराज ने वॉर के लिए, लेकिन इनके पास बेस्ट कैवलरी थी। कैवलरी मतलब घुड़सवार सैनिक। प्रतिहारास की बात की जाए तो प्रतिहारास को great patrons of learning and literature भी कहा गया है, ठीक है ना भाई। एक बहुत ही महान संस्कृत पोएट और ड्रामेटिस्ट है जिसका नाम है राजशेखर। तो ये जो राजशेखर नाम का संस्कृत पोएट और ड्रामेटिस्ट है ये महिपाल के कोर्ट में रहता था और ये जो महिपाल नाम का प्रतिहारा रूलर था ये ग्रैंडसन था किसका? भोज का। प्रतिहारा ने कन्नौज में बहुत अच्छे टेम्पल्स और बिल्डिंग्स भी बनवाई थी, ये सब बातें भी हैं यहाँ पे। फिर आप देखोगे आठवीं और नवीं शताब्दी में बगदाद का जो खलीफा था, जो मुस्लिम्स का आप कह सकते हो कि पॉलिटिकल मास्टर भी है और आप कह सकते हो उनका कल्चरल और स्पिरिचुअल मास्टर भी है, इस बगदाद के खलीफा के कोर्ट में इंडिया की तरफ से बहुत सारे एम्बेसडर्स और एम्बेसीज गई। अब ऑब्वियस ही बात है प्रतिहारास ने तो भेजी नहीं होगी, क्योंकि प्रतिहारास की तो अरब रूलर्स के साथ बनती ही नहीं है। हमने ये देखा कि अरब रूलर्स का जो इनग्रेस था पंजाब में और राजस्थान में, इसको कहीं ना कहीं किसने रोका? गुर्जर प्रतिहारास ने रोका। तो गुर्जर प्रतिहारास की अरब्स के साथ नहीं बनती थी। उसके बाद भी गुर्जर प्रतिहारास के पास अच्छी कैवलरी थी, मतलब ये कहीं ना कहीं अरब से घोड़े इंपोर्ट करते थे। एट द सेम टाइम उस समय पे इंडिया में और बहुत से राजा थे जो कि अरब्स के पास अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को भेज रहे थे। तो ये जरूर बात है कि प्रतिहारास भले ही अरब से चिढ़ते थे, पर उसके बावजूद इंडिया में और वेस्ट एशिया में और वेस्ट एशिया में अरब्स डोमिनेट करते थे। इनके बीच में ट्रेड, स्कॉलर्स, गुड्स, एमिशरीज, इन सब का मूवमेंट चालू था। फिर आप देखोगे 915 से लेकर 918 एडी में जो राष्ट्रकूटा किंग था इंद्र थ्री, इसने फिर से कन्नौज पर अटैक किया और पूरी की पूरी सिटी को तबाह कर दिया।
कन्नौज पे जब 9 से 15 से लेकर 918 में इस राष्ट्रकूटा किंग का अटैक हुआ, उस समय पे जब ये सिटी बर्बाद हुई, उस समय पे कहीं ना कहीं प्रतिहारा अंपायर कमजोर पड़ने लगा और जो गुजरात का कंट्रोल था वो एक टाइम पे राष्ट्रकूटास के अंदर चला गया। अब प्रतिहारा की ताकत कम हो गई। देखिए, प्रतिहारास के पास जब तक गुजरात था तब तक प्रतिहारास के पास सी का एक्सेस था और समुंदर का एक्सेस किसी भी एक बड़ी ताकत के लिए बहुत जरूरी होता है। आज की डेट में भी आप देख लो, जो लैंड लॉक कंट्रीज हैं, फॉर एग्जाम्पल कजाकिस्तान या फिर for example Bhutan, for example Nepal, ये कहीं ना कहीं डिसएडवांटेज पोजीशन में। क्यों? क्योंकि इनके पास समुंदर का एक्सेस नहीं है। तो समुंदर के एक्सेस, अब हर चीज तो आप ट्रेड कर नहीं सकते ना प्लेनों से, कुछ चीजें तो आप समुंदर से मंगवाओगे भेजोगे। तो जब आपके पास समुंदर का एक्सेस नहीं होता है, आप कहीं ना कहीं डिसएडवांटेज पोजीशन में चले जाते हो। और जब राष्ट्रकूटास ने गुजरात छीन लिया इन गुर्जर प्रतिहारा से, तो गुर्जर प्रतिहारा के पास से भी वो सी का एक्सेस चला गया, तो ये डिसएडवांटेज पोजीशन में चले गए। और उसके बाद गुर्जर प्रतिहारास की ताकत कम होती गई, कम होती गई। ठीक है, फिर एक और राष्ट्रकूटा रूलर है कृष्णा थ्री नाम का, इसने भी नॉर्थ इंडिया में अटैक किया 963 एडी में और प्रतिहारा रूलर को हरा दिया। तो धीरे धीरे आप देखोगे कि राष्ट्रकूटास के कंटिन्यूस अटैक की वजह से, और चूंकि गुर्जर प्रतिहारा गुजरात हार गए थे और अपना धीरे धीरे करके वो इलाका हार रहे थे, धीरे धीरे करके गुर्जर प्रतिहारास का जो डोमेन है वो खत्म होना शुरू हो गया। और नेक्स्ट अब हम किसके डोमेन की बात करेंगे, हम बात करेंगे राष्ट्रकूटा के बारे में। लेकिन उससे पहले हम लोग गुर्जर प्रतिहारा की आर्ट्स की बात कर लें तो आप देख लो कि ये जो तेली का मंदिर है, हिंदू टेम्पल है, इसको किसने बनाया है? प्रतिहारा एम्परर मिहिर भोज ने बनवाया है। तो आप मुझे ये बताइए कि जो तेली का मंदिर है, सर्च करके बताइए कि कहां पे है इंडिया में। फिर Jainism related cave monuments and statues, जो ये देखिए कि रॉक से ये फेसेस को कार्व आउट किया गया है, सिद्धाचल केव्स ग्वालियर फोर्ट, ये गुर्जर प्रतिहाराज ने बनाए हैं। फिर ये घटेश्वर महादेव टेम्पल है बरूली टेम्पल कॉम्प्लेक्स में, ये आठ टेम्पल्स का एक कॉम्प्लेक्स है, इसको भी गुर्जर प्रतिहाराज ने बनाया है। तो ये गुर्जर प्रतिहाराज के आर्ट के कुछ एग्जाम्पल्स है। अगर गुर्जर प्रतिहाराज की डायनेस्टी को देखा जाए, देखिए ये जो ऑरेंज करके मैप है ना, ये आपको एक समय पे जब हाईएस्ट पीक पे था गुर्जर प्रतिहाराज, उसके डोमेन को दिखा रहा है। तो लिस्ट ऑफ rulers देखिए, तो सबसे पहला रूलर नागभट्ट वन seven thirty two seven sixty AD, फिर काकुत्स्थ देवराज seven sixty two seven eighty, फिर आया आपका वत्सराज 780 टू 800, नागभट्ट 800 से लेके 833, रामभद्र 833 से लेके 836, उसके बाद प्रतिहारा ताकत काफी कम हुई। फिर मिहिर भोज ने 836 से लेके 885 में इनकी ताकत को बहुत तेजी से बढ़ाया। फिर महेंद्र पाल ने भी काफी कुछ किया 885 से लेके 809, 908 या 909 या लगभग 910 मान लीजिए। फिर भोज टू 910 से 913, फिर महिपाल, महेंद्रपाल टू, फिर देवपाल, विनायक पाल, महिपाल टू, विजयपाल टू, राजपाल, त्रिलोचन पाल, यशवंत पाल, ये इंपॉर्टेंट लीडर्स है। एक हज़ार छत्तीस एडी में पूरी तरीके से ये जो प्रतिहारा डायनेस्टी थी इसका राज खत्म हो गया। तो ये प्रतिहारा डायनेस्टी के बारे में हमने बात की, Gurjara-Pratihara dynasty. अगली वीडियो में बहुत डिटेल में राष्ट्रकूटा डायनेस्टी के बारे में बताऊंगा। Thank you for watching friends, have a great day, good.